कि यह जहें दोस्त नमस्कार आपका हमारे यूटूब चनल संधेग्यान में स्वागत हैं मैंने आपको एक से लेकर 50 तक का कुशन करवा दिया है ठीक है जो कि आपके आने वाल एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो आपके पहला वीडियो नहीं देखा है तो जाका प्ल मैं आज 54 से लेकर 100 तक करवांगा ठीक है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट कुशन है अगर आपको जो नहीं कुशन आ रहा होगा वह वीडियो पॉस्ट करकर अपने कॉपी में लिख लिए ठीक है तो चलिए आज का कुशन करते हैं उससे पहले बोलना चूंकर आप मारे चै अच्छा ठीक है जन्रल सेप्टी में यह कहा गया है कि कार इस्थल पर इंधन न फ्हलाएं उके चलिए आगे दिखते हैं से कहने में कि डीजल मसीन को संभालने में अपनाई जाने वाली सुरच्चा संधानी कौन सी है तो इसका सही अंसर हो जाएगा अपसन नंबर B ठीक है यानि कि घुमने वाले हिस्सों का सेफगाड निकान लें ठीक है यानि कि मूविंग सेफगाड्स आफ रोटिंग कि अधाये गंभीर रूप से रक्तस्राव वाले खुले घाव के लिए किस प्रकार की प्रात्मिंग चिकिसा देखभाल की जाती है ठीक है तो इसका सही अंसर हो जाएगा अपसन नंबर C ठीक है यानि कि रक्तस्राव को रोकने के लिए घाव के पास दबाओ ठीक है अगर आपके कहीं रक्तस्राव हो रहा है तो प्रात्मिंग चिकिसा में यहीं है कि जहां से आपका खून यानि रक्त निकल रहा है उसको दबादें ठीक है चलिए आगर दिखते हैं पताईए उर्जा सारच्छड का प्रमुख आउसर का है तो इसका सायनसर हो जाएगा अपसर नंबर भी ठीक है मसीनरी बदलना चलिए आगर दिखते हैं तरह सीट मेटल वर्क में सर्कुलर कटके लिए किस हैंडर टूल का उप्योग किया जाता है तो इसका सायनसर हो जाएगा अपसर नंबर भी ठीक है बैंड इस्पेन का उप्योग किया जाता है यह इंपॉर्डट कोश्चन है ठीक है याद के लिए यह बता अबोखरी माइक्रोमीटर में सुन्य सेटिंग के लिए किस इस्पेनर का उप्योग किया जाता है तो इसका सायर सरो हो जाएगा अपसान नंबर एक ठीक है कुक्तिप्यास्टे का ही heel आँङ करहा है आगे देखेंगा का नाम किया है ये आपकोछ इतर्में दीखरा होगा था विश्क 50 क्या नाम है आपके आफ्सन है की आऊट porte क्या होगा आप कमेंट बॉक्स में बताइए अगर आपको आता हो ठीक है तो इसका सही एंसर हो जाए कि आपको अप्सन नमबर डी ठीक है यानि कि हेल टाइप जैनी क्या पर है चलिए आगे दिखते हैं कि निम ने प्लायर का नाम क्या है ठीक है यह तो एक दम सरल है लेकर बताइए क्या है कि फ्लैट नोच प्लायर है यह कि राउंड नोच प्लायर है कि आपका C option है कि internal circle player या D option है कि internal circle player इसमें तो इसमें देखिए हिंदी में सही है लेकिन यहाँ पर हिंदी में गलत है ठीक है sleep joint player तो इसका सही answer भी यह हो जाएगा ठीक है option number C यानि कि यह sleep joint player है ठीक है यह चित्र में आपका sleep joint player okay इसका नाम split joint player है याद के लिए चलिए आगे दिखते हैं तो बताइए कि X के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है ठीक है यह तो अधमसरल ही है ठीक है यह आपको क्या है कि फेस है या फिर चीक है या पेन या पीन यानि की वेट्ज या फिपेन इसमें देखें फिर हिंदी में गलती रिया है ठीक है इंगली सी आप देखिए अप्समें में तो सी में वेड्ज है या दी में पैन तो इसका सरीन सरो जाएगा अब्स नंबर सी ओके आपसलन मूंबर सी यानि की वेट्ज है ठीक है डबलुँईड जी ठीक है वेड्ज है चली आगे दिखते हैं इसमें आप बताए कि निमना थोड़े यानियमर का क्या नाम है आपने आपने बताय था कि उसका नाम है यह कौन सा हैमर है कलब हैमर बाल पीन हैमर इस्ट्रेट पीन हैमर सब्सक्राइब इस मार्किंग उपकरड का क्या नाम है तिक है यह आपको चित्र में देखे आओगा ठीक है इसका क्या नाम है ने और संव इनैम इसन ओर सेमिश ठीकसो इसका नबर रोटेक्टर एसी ओसने कि युणोवर्स बैयर गेज़ या डी आफसान किय Kung Solid सर्फेस केंज ठीके अशी में देखिए हिंदी मत देあ इंग्लिश 230 में से यह सही है तो इसका सव्डि में Syria आपका यूनिवर्सल सर्फेस गेज है चलिए आगे दिखते हैं पताए कि नेम ने कैलिपर का नाम क्या है निक वाट इस दनेम आफ कलिपर ठीक है पर्म-गेज़ इस मिफ़खे और ओर यह देखिए कि नेम ने कैलिपर का नाम क्या है अपने ऊपर देखा है कि कर दोगी इन्केट पर था जिसमें अंदर से बाहर उसका उनकी लब वो निकला रहा ठीक है कि इसमें देखिए कि यह बाहर से लिए यानि कि एक सरल ही है फ्लट नोज प्लायर राउंड नोज प्लायर या स्लिप ज्यॉइट मल्टी ग्रिप प्लायर तो इसका साय अंसर हो जाएक आप सा नमबर सीटी के यह स्लिपIST मॉटीगरिफ ग्रिप प्लायर है ओके चलिए आगे दिकते हैं ये बताई हिए झिनिमन अवजारं क्या नाम है ठीक है आपके आफ् government क कर्व टर यह फिर सरकल काटर यह पाइप कटर या त्रेड कर्ण ठीक है इंगलिस में ही आफ सandiki response यहां अलगभग सभी में हिंदी ने hairs तो सी मतलब इसका अंसर क्या हो जाएगा आप देख लिए यह चित्र में तो इसका सजय नंसर हो जाएगा अपसा नमबर सी ही ठीक है यह पाइप कटर है ओके यह याद कर लिए यह पाइप कटर है चलिए आगे दिखते हैं कि बताएज निमन आजार्ट टूल का क्या नाम है यह आपको चित्र में दीख रहा होगा ठीक है यह क्या नाम है तो इसमें कि अपर्योग होने वाले हाथ होड़े का क्या नाम है यानिक वाट इस तर नेम आफ हैमर यूज्ट इंद ऑपरेशन यहाँ पर चित्र में देख रहे होंगे कि एक आदमी उसके उपर मतलब रखका पीट रहा है ठीक है थोड़े से तो कौन सा मतलब है थोड़ा है मैलेट है थोड़ा बाल पीन ह थोड़ा या क्रॉस पिन है हैमर ठीक है या फिर स्ट्रेट पिन है मर तो इसका सब्सक्राइब हो जाएगा अफसर नमबर एक ठीक है यह मैलेट है मर है ओके चलिए आगे दिखते है नेम ने प्लायर का क्या नाम है ठीक है चित्र से बहुत ही अच्छा कुशन आएगा आपके एक्जाम में तो इसलिए चित्र किसी भी टूल का हो उसे याद चरूर कर लीजिए ठीक है तो इसका क्या हो जाएगा किस प्रकार का प्लायर है तो इसका अंसर हो जाएगा अप्स और बताए कि ग्रषिप सर्क confidence का रानाम क्या नाम है यांदि कि इसका सद्म की तो इसका अचर्श हो जाएगा आपकाarta नमबर इन इंट्र प्रॉप नमबर भी में मतलब हैकर्षाह गोनल सरकेट की उपसे यानि सबस्च पूर्च कुणजी इसका नाम है, फॉक्त जाएगा अब को स्बड़ एपekaंव ऑन बरसित्रेक। चेम ऑघी मतलब हैं přेहते हैं आप ऌर गतीज़ेंघ। है बताईए कि Nimง क्रुम ड्राइबर का क्या नाम है ठीक के यहापका चित्रमें दीख रहा हो का असानी से ठीक है तो इसका क्या नाम है इसके आंट यह नीचे आपको दिए defin hai तो इसका सही अंसर हो जाएगो असन न्भर 10 टीक है यानि कि Stump screwdriver है, इसे Hindi ना दिखें, हिंदी क्योंकि C में लगवक सभी का गलत ही है, तो इसका Stump screwdriver है, याद के लिए है, इसका संगर हो जाएक, बताएक कि निम ने Screwdriver का क्या नम है, ठीक है, यापको चित्र में दीख रहा होगा, तो क्रॉस रिसेट इसकूरू या फिर भी आफ्सन है कि रैचेश्ट इसक्रूड्राइब तो इसका सई असर हो जाएगा आफ्सन नमबर एक ठीक है यह क्रॉस रिसेट इसकूरूड्राइबर है याद के लिजिए ऐसा भी कोशन आ सकता है कि इक पताई टायर के इस्पिती यानि की इंफिलेशन की चाश के लिए किस गेज को सब्सक्राइब या बहुत ही कोशन है तो इसका साइंसर हो जाएगा अफ्सन नमबर डीठीक है प्रेशर गेज का उप्योग किया जाता है ठीक है यह वाला मन दिखेए ठीक है क्योंकि इस म बहुत इंपोर्टेंट कुशन है तो इसका सब्सक्राइब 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 बिस्ट गवोठेकर आपप यह मतिकिए ठीक है जो इंदी में लिख्या है वह एंग्रिस में ञांजीटड gyn ?o आगे देखिये की आप प्रत्यच मापन यंत्रकाउं सहाइ यानि को वाट इस्ट की जोड़ा हिस्ट इन्टारेक्ट मेरट इंश्टूमैंट तो इस हो जाएगा option number B ठीक है यानि कि inside caliper आनि कि आंतरिक caliper होगा ओके हाँ तो बताइए कि X के रूमें चिनित भाग का क्या नाम है ठीक है या आपको चित्र में दिख रहा होगा क्या नाम है तो इसका sensor हो जाएगा आपका option number B ठीक है बीम ठीक है इस चित्र में जो X है वो बीम को दर्साया गया है चली आगे दिखते हैं अब आप इस चित्र में बताइए कि जो X है ठीक है एक्स जो है वो किस चिछ को दर्साया है ठीक है आपका कैप है लॉक या फिर श्टॉक या फिर थेंबल तो इसका इसका सइयंसर हो जाएगा option number C ठीक है इस टॉक को दर्साया गया है ठीक है एक्स में चली आगे दिखते हैं इसमें देखिए कि X रूम में चिनित भाग का क्या नाम है ठीक है जो आपको चित्र में X दिख रहा होगा ठीक है इस भाग का क्या नाम है तो इसके option नीचे आपक होग है चली आगे दिखते हैं कि बताइए कि बाहरी माइक्रो मीटर के वेबल ग्रेजुएट स्लिव का नाम क्या है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट कोशन है कि वाट इस तो नेम आफ वेड़ ग्रेजुएट स्लिव आफ आउट आउट साइड माइक्रो मीटर्स तो इसका करो का चानबर टिखक है थिंबाल बोलते हैं चलिया ओके द सीर्णबर बताईए की फ्लैरिंग क्या है यान कि वॉर्ट इस फ्लैरिंआए मुझं तो इसका से अचली जाएगा अपिसन नम्बर एक ठीक है यानि एक ट्यूब एंड के व्यास में ब्रिध्धी ठीक है यानि कि increase the diameter of a tube इंड ओके तो उसके flaring बोलते हैं ओके चलिए आगे दिखते हैं बताए कि धात पतली धातु की चादर के संक्रेडन strips को मोड़ने के लिए किस प्लायर का उप्यों किया जाता है जब इसका सहींसर हो जाएगा अप्सान नमबर एक ठीक है फ्लेट नोच प्लायर का उप्यों किया जाता है आगे देखिए कि किस प्रकार के socket spinner को एक कोड में बदला जाता है तो इसका अप्सान हो जाएगा डी यानि कि इस्वेल socket spinner ओक हैं अगलिए अनुस संसिट कसाव पर थता पॉल्ट कसने के लिए किस उपकराड का उप्यों किया जाता है तो तो इसका सहीएस्प हो जाएगा ऐसमोर सी ठीक है आसे नंबर सी यानि टब कर इंच ? टबirm टोर्क यंच को या जाता है ? चलिए आगे दिखते हैं कि भताएये कि बाल्ग्ष्टेमर का उपयोग क्या है। तो इसका सहीएस्प हो जाएगा अपसंन नंबर धी कैρ Fang यानि कि धातु को सभी दिशाओं में फैलाना ओके यानि कि उसको मतलब लगवक सभी दिशाओं में फैलाना ठीक है यानि कि spread the metal in all direction ओके पताए एकल मुटाई वाले प्लायर के लिए किस धातु की ट्यूब का उप्योग किया जाता है यह भी important question है ठीक है तो एकल मुटाई वाली प्लेयर के लिए किस धातु कॉप्योग किया जाता है तो इसका science रोजाएक अप्सान नमबर डी ठीक है copper ठीक है copper कॉप्योग किया जाता है अब 86 नमबर बताए कि हथोड़े को कैसे नर्दिश्ट किया जाता है यानि कि how the hammers are specified ओके यह रहा आपका option ठीक है यह रहा option की वजन और अकार द्वारा या अकरिति द्वारा या metal and shape द्वारा ठीक है या metal and weight द्वारा ठीक है तो इसका science रोजाएक option नमबर डीक है कि weight and shape द्वारा होता है ओके तो बताई कि welded जोड से अतिरिक्त धातूओं को हटाने के लिए किस प्रकार की छेनी यानि चीजल का उप्योग किया जाता है यह भी important question है ठीक है तो इसका answer हो जाएगा उसका बताई वीडियो नहीं दिखा घईक है तो जाके playlist में दिख लीजए नहीं इक और पहला वीडियो नहीं दिखाए टीक है तो जाके playlist में दिख लीजिए ठीक है यह तो हमारा second video है तो आप दो तीन बार वीडियो को जरूर देखे तो इससे क्या रहेगा कि आपको याद रहेगा ठीक है वहाँ पर जबाएगा तो आप आप सथापित करने के लिए और इस्थापित करने के लिए तो सेच रहेगा अप्योग क्या जाता है नहीं अब बताए की इंगल प्लेट का उद्देश सिक्या है यह बहुत इंगल प्लेट का उप्योग उद्देश क्या है तो इसका सज़ेंसर हो जाएगा अप्सान नमबर बी यानि कि मार्किंग को लगाना ठीक है यही इंगल प्लेट का उद्देश यहीं चलिए आगे दिखते हैं कि बताई कि हाफ राउंड चीजल यानि कि अर्थ गोलाकार छैनी का उद्देश क्या है तो इसका सज़ेंसर हो जाएगा अप्सान नमबर बी यानि कि कट कर्व ग्रोफ यानि कि घुमावदार खांचे काटना ओके इसलिए हाफ राउंड चीजल का उप्योग किया जाता है बानबे नमबर देखिए कि which screwdriver is used in blind space यानि कि blind space में किस screwdriver का उप्योग किया जाता है तो इसका सज़ेंसर हो जाएगा अप्सान नमबर बी में ठीक है यानि कि upset screwdriver का उप्योग किया जाता है चलिए आगे दिखते हैं यहां पताए कि हथाओडे में क्राउस्पीन का उद्देश से क्या है ठीक हथाओडे में क्राउस्पीन का उद्देश से क्या है तो इसका सज़ेंसर हो जाएगा अप्सान नमबर डी ठीक है यानि कि धादू को एक दिशा में फैल आना ओके यानि कि spread the metal in one direction इसलिए हथाओ इसका हो जाएगा अप्सान नमबर डी ओके यानि कि size cross the flat ओके size cross the flat यानि के flat के across द्वारा ओके चलिए आगे दिखते हैं यहां प्यापताए कि screw driver कैसे नर्दिष्ट किया जाता है यानि कि how is the screw driver is specified तो इसका सब्सक्रूर हो जाएगा अप्सान नमबर एक ठीक है यानि कि blade की लंबाई और tip की चोड़ाई द्वारा ओके यह भी important है आगे देखिए कि dial gauge द्वारा engine के किस भाग को मापा जाता है यहां बहुत important question है ठीक है इसको आप style लगा लीजे ठीक है कि dial gauge द्वारा engine के किस भाग को मापा जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा option number D ठीक है यानि कि cylinder बुर कुमा पा जाता है ओके और यह भी बहुत important question है इसको भी आप ठीक लगा लीजे ठीक है कि dial test indicator का सिधान्त क्या है यहां पर उत्तोल उत्तोलन गती या फिस्प्रिंग मोशन या फिलाइनर मोशन इंटू रेसिप्रोकल मोशन ठी ठीक है या डी option है कि liner motion into rotary motion ठीक है तो इसका अंसर भी यहीं हो जाएगा कि रेखिए गती से rotary गती ओके तो यहीं important है ठीक है इसको भी आप याद के लिए 98 नंबर बताईए कि crank soft general के run out की जांच के लिए कि उपकरण का उप्योग किया जाता है ठीक है तो इसका से अंसर हो ज generator का उप्योग किया जाता है ठीक है अब बताएए कि spark plug gap की जांच के लिए किस gauge का उप्योग किया जाता है यह भी बहुत important question है ठीक है तो इस पारक प्लक की जांच के लिए option number D में होए कि यानि कि filler gauge का उप्योग किया जाता है ओके अब दी आफ्स सव नंबर में तर लाश् पार्डवन बताया था इसमें 2-3 question चरूर फसेगा यह confirm है तो इसका सब्सक्राइब हो जाएगा filler gauge ओके यानि कि piston ring and gap को चेक करने के लिए filler gauge का उप्योग किया जाता है तो बचो आज के लिए इतना है तब तक के लिए नमस्कार्त जहिन जह भारत आव लाइक और सब्सक्र